Hello friends, welcome back to my youtube channel NEET Educators. मैं हूं utkarsh और आज हम कर रहे हैं न्यू चैप्टर जो क्या है opticalinstruments। इसका पहला टॉपिक है simplemicroscope। ठीक है, तो सबसे पहले microscope होता क्या है? तो a microscope is an optical instrument which forms large image of a close and minute object. जैसा कि आप लोगों ने लैब्स में देखा होगा, ये इंस्ट्रूमेंट होता है जो बहुत छोटी चीज़ को अराउंड 50 टू 60 टाइम्स मैग्नीफाई कर देता है। ठीक है, This image subtends a large visual angle at the eye so that the objects looks large. तो इससे जो बहुत छोटी चीज़ें होती हैं, माइन्यूट ऑप्टिक ऑब्जेक्ट्स, उनको हम देख सकते हैं। ठीक है, तो ये एक simplemicroscope का डायग्राम है। तो इसमें here A B is a small object place between a lens L. ये ए बी हमारा स्मॉल ऑब्जेक्ट है, लेंस एल है हमारा। ठीक है, simplemicroscope में हमारा कौन सा लेंस यूज होता है? कॉन्वेक्स लेंस। ठीक है, L and its first focus F dash. इसका जो फर्स्ट फोकस है वो है F dash. Its magnified virtual image A dash B dash is formed at distance D. जो इसकी इमेज बन रही है वो हमारी बन रही है ए डैश बी डैश पे। आप देख सकते हैं जैसा कि डायग्राम में कि ए बी तो छोटा है जबकि ए डैश बी डैश बड़ा है, तो यही सेम इसी तरीके से simplemicroscope भी बड़ा करता है। ठीक है, at a distance D from the lens. और जो ये इमेज बन रही है हमारी, इसकी लेंस से हमारी कितनी डिस्टेंस है डी, और हमारी जो आई है वो भी लेंस पे ही रखी है। ठीक है, आई इज डी। ठीक है, अब ये वो ये तो डायग्राम होगा जब हमने simplemicroscope में देखा, पर जब हम उसको नेकेड आई से देखेंगे, मतलब बिना microscope के देखेंगे, तो हमको इतनी दूर से जिसकी भी डिस्टेंस डी है ये ऑब्जेक्ट दिखेगा इतना ही छोटा। ठीक है, अब इसमें एक बात यह है कि जब हमने microscope से देखा तो जो इमेज से हमारा एंगल बन रहा है आई का, वो हमारा होता है बीटा, और जब हम नेकेड आई से देखते हैं तो हमारा जो ऑब्जेक्ट का एंगल बन रहा है वो हमारा होता है अल्फा। ठीक है, तो जैसा कि मैग्निफिकेशन होता है, angle subtended by the image at eye upon angle subtended by the object at eye. वैसे क्या होता है मैग्निफिकेशन का formula, height of image upon height of object ही तो होता है। तो सेम अब इसमें एंगल आएगा, आ जाएगा केवल। ठीक है, तो हमारा angle subtended by image at eye का है, इमेज का क्या है हमारा बीटा, बीटा, और हमारा ऑब्जेक्ट का क्या है अल्फा। ठीक है, तो जब हम बीटा में टेन बीटा लेंगे तो ये हो जाएगा हमारा A B upon O A, A B upon O A. ठीक है, और ऐसी अल्फा का हम टेन अल्फा लेंगे तो ये हो जाएगा हमारा A B ए बी, एक तो ये ए बी हो गया, ये हमारा ए बी, ठीक है, और ये हमारा ओ ओ है, जो कि हमारी डिस्टेंस कितनी है डी, तो इसको हमने डी लिख दिया डायरेक्ट। तो हमारा मैग्निफिकेशन क्या हो जाएगा, tan beta upon tan alpha, तो हमारा ए बी से तो ए बी कट जाएगा, तो अब क्या बच गया हमारे पे डी अपॉन ओ ए, ठीक है। अब इसमें जो हमारा ओ ए है वो क्या है हमारा, वो हमारे ऑब्जेक्ट की डिस्टेंस है, जिसको हम किससे डिनोट करते हैं, यू से। तो मैग्निफिकेशन क्या हो गया, डी अपॉन यू, जिसमें कि जो ये हमारी डी है ये होती है हमेशा ट्वेंटी फाइव सेंटीमीटर, ठीक है। तो अब क्योंकि हमारा जो इमेज थी वो हमारी लेफ्ट हैंड साइड पे बनी, तो माइनस की हो गई, माइनस की डी, और यू भी हमारा लेफ्ट हैंड साइड था ऑब्जेक्ट, तो वो भी माइनस का यू, ठीक है। तो अब इसको लेंस फॉर्मूला में जब रखेंगे तो वी की जगह पे माइनस डी रख लेंगे, क्यों, क्योंकि वो डी डिस्टेंस पे था और यू तो यू, ठीक है। तो ये हो गया one upon minus D minus one upon minus U, ये माइनस माइनस प्लस हो गया, ठीक है। और अब हमें यही निकालना है, तो ये यहाँ पे आ जाएगा, तो ये भी प्लस का हो गया, तो सब प्लस में टर्म्स हो गए अब, ठीक है। अब इस साइड भी और इस साइड भी multiplying both sides by D, दोनों साइड डी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये तो हो गया D by U, D by U, ये हो गया वन, ठीक है, और ये हो गया डी बाई एफ, ठीक है। अब इसका ले लेंगे एलसीएम, तो ये हो गया D plus F upon F. अब क्योंकि डी बाई यू हमारा क्या था, मैग्निफिकेशन, तो एम हमारा का एक और क्या फॉर्मूला आ गया, वो हो गया हमारा M is equal to D plus F upon F, ठीक है। अब यहाँ से from here shorter the focal length, जितनी छोटी फोकल लेंथ होगी लार्जर द मैग्नीफाइंग पावर, उतना ज़्यादा जो हमारा सिंपल microscope होगा मैग्नीफाई करेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, जो हमारी मैग्नीफाइंग पावर है वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल किसके है, फोकल लेंथ की, ठीक है। शॉर्टर द फोकल लेंथ, जितनी छोटी फोकल लेंथ उतना बड़ा मैग्निफिकेशन होगा, लार्जर द मैग्नीफाइंग पावर, ठीक है। Now if eye is kept at distance D, अब अभी तो हमारी मानी थी डिस्टेंस जहाँ पे हमारा लेंस है वहीं पर रखी है आई, ठीक है, पर अब डिस्टेंस डी हो गई, थोड़ी आगे या थोड़ी पीछे हो गई, ठीक है, और पीछे हो गई हमारी, तो अब वी क्या होगा हमारा, माइनस डी माइनस डी हो गया, डिस्टेंस में से जो हमारी आई की डिस्टेंस है वो माइनस हो गई, तो हमारा मैग्निफिकेशन अब क्या आ जाएगा, अब हो जाएगा डी माइनस डी, जो हमारी ये डी की वैल्यू थी यहाँ पे हम केवल डी माइनस डी रख देंगे, ठीक है। तो ये कब की हो गई, ये मिनिमम हो गई। जब क्वेश्चंस में पूछा जाए कि मिनिमम डिस्टेंस क्या है, तो जब भी मिनिमम का पूछा जाएगा तो हमारी मैग्नीफाइंग पावर का क्या फॉर्मूला लगाएंगे, ये m is equal to one plus D minus D upon F. अब अगर now if object is placed at F, अब जो हमारा ऑब्जेक्ट है वो एफ पे ही रखा है, मतलब यू हमारी क्या है एफ, तो मैग्निफाइंग पावर क्या हो जाएगी हमारी, डी बाई यू होती है, तो यू की जगह पे हम एफ रख देंगे तो क्या हो जाएगी डी बाई एफ, जो कि क्या है रिलैक्स्ड आई की मैग्निफिकेशन, ठीक है। तो इस वीडियो में केवल इतना ही, नेक्स्ट वीडियो में मैं कंपाउंड microscope बताऊंगा, और thank you for watching this video.